नमस्कार दोस्तों, DarveshClasses के यूट्यूब चैनल से मैं मुकेश सर आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि haryana board ने एक्चुअल में टॉपिक काटे कौन-कौन से हैं, हटाए कौन से हैं, उसके बारे में हम जिक्र करेंगे कि जो हटा दिए गए हैं कम से कम आप उन पे मत्था ना मारे। Class plus two mathematics deleted जो टॉपिक्स हैं उसके बारे में हम जिक्र करने वाले हैं कि अब बहुत सारी भ्रांतियां भी चल रही हैं कि कहते हैं कि तीस परसेंट सिलेबस हटा दिया गया है, तो वो किस तरह से हटाया है, ठीक है, उसके बारे में मैं आपको बता दूं कि क्या-क्या कटा है आपका सिलेबस में। अगर आप उसको एग्जैक्टली देखना चाहते हैं अभी सिलेबस हमारा क्या-क्या कटा है, देखिए दोस्तों, सबसे पहले जो डिलीट कर दिए गए टॉपिक हैं वो देख लीजिए कौन-कौन से हैं आपके डिलीट जो कर दिए गए हैं। डिलीट वो कर दिए गए हैं दोस्तों, इसमें से पहला कर दिया गया है एक्सरसाइज सेवन पॉइंट थ्री, एक्सरसाइज जो सेवन पॉइंट थ्री है आपकी, ठीक है, इंटीग्रेशन में से थर्ड एक्सरसाइज को काट दिया गया है इंटीग्रेशन में से, उसमें से कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा ये। और एक एक्सरसाइज काट दी गई है दोस्तों आपकी नाइन पॉइंट थ्री, जो डिफरेंशियल इक्वेशन चैप्टर है उसमें से आपकी एक्सरसाइज थर्ड को हटा दिया गया है, यानी नाइन पॉइंट थ्री एक्सरसाइज अब आपको नहीं करनी है। अच्छा, इसके बाद में एक चीज़ और काट दिया गया है दोस्तों, जब डिफरेंशियल इक्वेशन वाला जब आप चैप्टर करेंगे, ठीक है, डिफरेंशियल इक्वेशन वाले चैप्टर में से क्या-क्या काटा है सुनिए। डिफरेंशियल इक्वेशन वाला जो चैप्टर है उसमें से जो इक्वेशन इस टाइप की होंगी ना दोस्तों, उनके सॉल्यूशन नहीं करने आपने, क्वेश्चन आपको खुद को ढूंढने पड़ेंगे क्योंकि एक्सरसाइज में मिले जुले क्वेश्चन आपको मिलेंगे वहाँ पे, इसलिए यहाँ पे कोई कंप्लीट एक्सरसाइज हम नहीं कह सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन जो इस फॉर्म के होंगे आपके d y over d x plus में p y is equals to कितना है, क्यू है, तो वो क्वेश्चन आपके आपने नहीं करने हैं, ठीक है। इसके बाद में जो लास्ट हमारा चैप्टर है प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी में से क्या काट दिया गया है दोस्तों, जहाँ पे हम क्या करते थे मीन एंड वेरिएंस निकालते थे, दो चीज़ें हैं अलग है दोस्तों, ये मीन एंड वेरिएंस, ठीक है, मीन एंड वेरिएंस को हटा दिया गया है, कम्प्लीटली काट दिया गया है आपका सिलेबस से, ठीक है। और एक रैंडम वेरिएबल जो इसका टॉपिक है उसको भी क्या कर दिया गया है, रैंडम वेरिएबल जो है उस टॉपिक को भी हटा दिया गया है। इतने टॉपिक आपसे हटाए हैं। इसके अलावा जो सबसे बड़ी अपडेट है वो ये है कि आपको बोर्ड ने जब अपनी जो नोटिस जारी किया है उसमें ऐसे लिखा हुआ है मिसलिनियस एग्जाम्पल, ठीक है, मिसलिनियस एग्जाम्पल, ठीक है। अब मिसलिनियस एग्जाम्पल में उन्होंने कोई भी एक्सरसाइज मेंशन नहीं की है, कोई भी एक्सरसाइज मेंशन नहीं की है। बोर्ड तो यही कहना चाह रहा है कि सारे की सारी एक्सरसाइज काट दी गई है। मेरा भी यही मानना है कि इस बार मिसलिनियस एग्जाम्पल में से पेपर नहीं आएगा। उन्होंने बोला भी है अपने नोटिस में, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो कोई बात ना, कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको वहाँ से दे दूंगा, ठीक है। तो अब देखिए है क्या आपका टॉपिक जो काट दिए गए हैं। इस तरह से कटे हैं, ज़्यादा नहीं कटे। एक्सरसाइज 7.3, 9.3, डिफरेंशियल इक्वेशन जो इस तरह की होगी सिर्फ वो कटी है। प्रोबेबिलिटी वाले चैप्टर में से मीन एंड वेरिएंस कटा है और रैंडम वेरिएबल टॉपिक कटा है। और एक जो कहा था आपको कि मिसलिनियस जो एग्जाम्पल है वो आपके क्या है, काट दिए गए हैं। अब दोस्तों आपके लिए एक बड़ी अपडेट लेके आया हूं मैं कि अब बहुत ही जल्द आपका, वैसे तो मैंने इसको स्टार्ट कर दिया इस सीरीज़ को, क्योंकि इस बार आपके क्या है 50% एमसीक्यू आएंगे, ठीक है। तो हम क्यों ना उसकी तैयारी क्या करें, एमसीक्यूज़ यानी एक एक नंबर वाले जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा आपसे पूछे जाएंगे, तो उनकी तैयारी करनी है। तो मैं दोस्तों आप लोग हमें कमेंट करेंगे, आप लोग हमें प्यार देंगे, तो मैं आपको एक वादा करना चाहता हूँ कि मैंने दोस्तों इस बुक के जितने भी, जैसे दीपक का रिवीजन मॉडल टेस्ट पेपर आया है, इसमें जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो आपको करवा दूंगा दोस्तों मैं, ठीक है। दीपक के रिवीजन पेपर के साथ साथ और भी है मेरे पास। देखिए दोस्तों एक स्टूडेंट का भी न्यूज़पेपर ये आया है, इसको भी मैं क्या है आपको करवाने की कोशिश करूंगा, इन्होंने कर रखा है। इसके अलावा मेरे खुद के बनाए हुए नोट्स और असाइनमेंट है वो कराऊंगा। बहुत सारी बुकों से कोई भी क्वेश्चन हमारा छूट ना पाए वो मैं आपको ज़रूर करवा सकूं, ठीक है। उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा, आप कितने लोग चाहते हैं कि वो ऐसा मैं करूं, तो जब जैसे ही मेरे को आपका रिस्पॉन्स पता लग जाएगा दोस्तों मैं ज़रूर बना दूंगा, ठीक है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों हमारी वीडियोज़ को इतना प्यार देने के लिए, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।